अ गुद्मॉर्निंग प्रैंड्स में पुजा में में आपका हर्दिक स्वागत करते हूं तो लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था अंधेरीनगरी अंधेरीनगरी में हमने देखा था कि कि अंधेर नगरी किसे कहते हैं मैंने आप कि ही उदारण से आपको बताया था कि आप कि इस प्रकार से आप जूट बोलकर अपने माता-पिता से दगाबाजी करते हूं कि हम पढ़ाय कर रहे हैं और आप देख रहे हो और कोई वीडियो तो इसे हम अंधेर नगरी कहेंगे आज हम ये भी उदारण दिया था हमने कि नमक और प्याज के दाम कितने बढ़ गए हैं एक आम इंसान को नमक और प्याज की जरूरत कितनी होती हैं उनके ही दाम बढ़ते जा रहे हैं तो ये भी एक अंधेर नगरी साथ में अमेरिका का भी एक उदारण दिया था कि प्राइमरी का बच्चा जिसे वो अपने साथ बंदुक रख सकता है रिवोल्वर रख सकता है और उसके ही रिवोल्वर जो उसके साथ अच्छा ना बिहेव करे उसको मार सकता है एसी सोच होती है कि किस प्रकार से अंधेर नगरी कहा जाता है जैसा राजा वेसी प्रजा तो यह हमने देखा था परतेंद्रु हरी जी के बारे में हमने देखा था कि उस समय ऐसे सासक थे जिन्हें यह कहना कि अंधेर नगरी चौपट राजा तकेशेर भाजी तकेशेर खाजा यह था राजा तथा प्रजा ऐसी उकती सही बैठती हो है लेकिन वो कुछ कह नहीं सकते तो उस समय को दिखाने के लिए यह अंधेर नगरी लिखा गया है यह अंधेर नगरी लिखा है उसमें भी क्या लिखा है यह प्राचिंतम अंधेर नगरी इनाटक है जिसमें पहले भी यह अठ्रास सन अठ्रासो में है ना अठ्रासो पचास और अठ्रासो पिच्चा से के बीच में लिखा हुआ है तो सन 18 से लेकर आज हम 2020 तक पहुँच गए तो इतने साल बात भी हम यह अंधेर नगरी पढ़ रहे हैं और आगे चल कर भी हम अंधेर नगरी पढ़नेंगे क्योंकि यह उस समय में इतनी बढ़िया सोच थी भारति इंद्रुजी की कि उससे पता था कि यह आज और आने वाली पीडियों तक यह याद रहेगी और हमें भी अगर कुछ याद रहे तो यह रहेगा अंधेर नगरी चोपड राजा टके शेर बाजी टके शेर खाजा तो यह सारी जो चीजे हैं जो हमें जोड़ कर रखती हैं केसे कितनी ऐसी कहानिया हैं जिनने हमें एक जुट कर रखा है और उसमें भी हमें बांद कर रखा है कि किस प्रकार से हम आने वाली पीडियों को सुधार सकें इस कहानी पर से इस एकांकी पर से हमें यह सीख लेनी हैं कि हमें भी इस अंधिर नगरी में शामिल नहीं होना है क्योंकि हमें करप्ट नहीं होना है यदि हम बात करें हाल के प्रदान मंत्री की तो आप देख लो किसी भी राज्य के मंत्री को मुख्य मंत्री को उसकी कोई ना कोई रिलेटिव कोई ना कोई गवर्मेंट में किसी होद्दे पर होंगे लेकिन नरेंद्र मोदी या मैं किसी पक्ष के फाइदे में या किसी के खिलाफ नहीं बोल रही हूं लेकिन देखो उसके आगे पिछे कोई नहीं है उसने अपने परिवार उसका भाई आज भी अपनी गुजरान के लिए वो नौकरी कर रहा है प्राइवेट नौकरी कर रहा है जिससे आमदनी अच्छी नहीं है फिर भी जिसका बाई पूरे इंडिया का प्राइम मिनेस्टर हो प्रदान मंत्रे हो फिर भी वो उसके आमदन इतनी कम वो ना खाने देता है ना हाँ पर हमें आज एक शत्र ऐसा नहीं बचा है जिसमें करप्षन ना हूँ लेकिन हमें इस सबसे दूर जाना है करप्षन नहीं करना है परतेंद्रु अरी जी के बारे में हमने पढ़ा था फिर भी एक बार आज हम फिर से रीड कर लेंगे परतेंद्रु परतेंदु हरिष्चंद्र परतेंदु हरिष्चंद्र आधुनिक हिंदी साहित्य के पिता माहों कहे जाते है क्योंकि मैंने लास लेक्चर में बात की थी क्योंकि सिस्ट रूप में हिंदी में कोई रचना की स्टार्टिंग की है तो वो कौन है भार्तेंद्रू हरिश्चंद्र जी वे हिंदी में आदुनिकता के पहले रचनागार थे इनका मूल नाम हरिश्चंद्र था भार्तेंदू उनकी उपाधी थी पेटनेम हिंदी साहित्य में आदुनिक काल का प्रारम भार्तेंद्रू हरिश्चंद्र से माना जाता है पार्तिय नौजागरण के अग्रदूत के रूप में प्रसिद्ध भार्तेंदू जी ने देश की गरीबी पराधिन्ता साशकों के अमानविय सोशन के चित्रण को ही इस पाश्टर भाषा के रूप में प्रतिश्चेत करने की दिश्चा में उन्होंने अपनी प्रतिभा का उप्योग किया पार्तेंदू बहूर मुख्य प्रतिभा के धनी थे हिंदी पत्रकारिता नाटक और काव्यकेक्षेत्र में उनका बहू मुल्य योगदान रहा हिंदी में नाटकों का प्रारम पार्तेंदू हरिश्चंद्र से माना जाता है पार्तेंदू ने हिंदी नाटक की नीव को सुद्ध बनाया है उन्होंने हरिश्चंद्र पत्री का कवी वचन सुधा और बाल प्रबोधिनी पत्रेका का संपाधन भी किया है वे एक उत्कुरुष्ट कवी ससक्त व्यंग्यकार सफलनाटककार कवी वचन सुधा और बाल प्रबोधिनी पत्रेका का संपादन भी किया है वे एक उत्कुरुस्ट कवी ससक्त व्यंग्यकार, सफलनाटककार, चागुरुत पत्रकार, ओजस्वी गद्यककार थे इनके अलावा वे लेखक कवी संपादक निबंदकार एवं कुशल वक्ता भी थे इनकी प्रमुक्र चनाए भारतेंदुकला, वेदिकी हिंसाना भवती, सत्य हरिस्चंद्र, भारत दुरुदशा, अंधेर नगरी, नाट्यसाहित्य, पूर्ण प्रकाष, चंद्रप्रभा, उपन्यास, त्रियोकी उत्पति, बाच्छा दर्पन, नाट्यसास्त्र, कश्मिर समय, सोध रचना, सुन्दरी सिलक, पावस, कविता संग्र, काव्य, आदी, भारतेंदुजी ने मात्र 34 वर्ष के अल्प आयू में ही विशाल साहित्य की रचना की, 35 वर्ष की आयू में उन्होंने मात्रा और गुणवत्ता की दृष्टी से इतना लिखा, इतनी दिशाओं में काम किया, कि उनका समूद्चा स्रचनाकारिय पत्धर्शक बन गया, आपका महान साहितिक कर्म, देवशक्ती से प्रेडित ही माना जाएगा, तो ये थी भारतेंद्रु दू हरिश्चंद्रची के बारे में, अब इस एकांकी में क्या कहा है, उसके बारे में हम पढ़ते हैं, एकांकी मतलब वन प्ले एक्ट जो हमने पहले भी आपको पता दिया था, प्रस्तुत एकांकी में महंत और उनके दोशी शेक नगरी में पहुँचते हैं, जहां मुर्ख राजा और मुर्ख प्रजा से उनका पाला पड़ता है, नगरी सर्वत्र अग्ञानत का अंधगार था, अनुसासन रहित विवेक हीन प्रजा में किसी से प्रेम आत्मियता का नामों निशान दिखाई नहीं देता था, अच्छे बुरे में अंतर नहीं और सच जुट का अग्ञान नहीं, भाजी का मुल्य और खाजे का मुल्य एक टका यथा राजा तथा प्रजा कहावत के अनुसार, राजा को भी मुर्ख और प्रजा भी मुर्ख, ऐसे लोग अप परिचित करवा कर इसे बचने की प्रेणा देते हैं, तो सबसे पहले, मैंने आपको होंवर्ख दिया था, कि कहावत, सब्दार्त, मुहावरे, तो यहाँ पे एक शब्द दिया गया है, कि यता राजा तथा प्रजा, यथा राजा तथा प्रजा कहावत है यथा राजा तथा प्रजा जैसा राजा होता है जैसा राजा होता है ठीक वेसी ही प्रजा होती है जैसा राजा होता है ठीक वेसी ही प्रजा होती है राजा अगर राजा अगर निती मान होती है निती मान होती है तो उसकी प्रजा तो उसकी प्रजा निती पूर्ण होती जैसे राजा होता है ठीक वेसी ही प्रजा होती है राजा अगर निती मान होता है तो उसकी प्रजा भी निती पूर्ण होती है तो यद जैसा राजा वेसी प्रजा ऐसा यहाँ पे कहा गया है तो सबसे पहले पात्र परीचे करवा देती हूं महंत नारायन दास महंत के शिश्य, गोवर्दंदास महंत के शिश्य, चोपट राजा, अंधेरी नगरी का राजा, कुंजडियन, हल्वाई, परियादी, कल्लू बन्या, कारिगर, चुनेवाला, भिस्ती, कसाई, गडरिया, कोतवाल, सीपाई, आदी इतने सारे कैरेक्टर यहाँ पे है, प्रमुक तीन द्रश्य में ये एकांकी है, पहले द्रश्य में महंत और अपने दो शिश्य, अंधेरी नगरी पहुंचते हैं वहाँ पे भिक्षा लेने के लिए, दूसरे द्रश्य में कल्लू बनिये की दीवार गिर कर बकरी मर जाती है, उनकी बात है, और किस प्रकार से सभी एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं, और अंत में जिसका कोई गुना ही नहीं है, वैसा गोवर्द अंदास उसको फासी पर चड़ाया जाता है, और गोवर्द अंदास को फासी पर चड़ाया जाता है, उसी प्रकार फिर तीसरे द्रश्य में किस प्रकार गुरु जी अपने चेले गोवर्द अंदास को फासी से बचा देते हैं, और किस प्रकार राजा खुद फासी पर चड़ जाता है उसके बारे में हमें यहाँ पे बताया गया है तो प्रमुख तिन द्रश्य हैं पहला द्रश्य हम देखते हैं स्थान सहर के बार सड़क महंत जी और दो चेले बाते कर रहे हैं महंत महंत मठ का प्रदान मठ का प्रदान मुखिया महंत और अपने दो शिश्य अंधे नगरी के बार एक सड़क की द्रश्य यह पर दिखाई दे रहा है जो अंधे नगरी के बाहर का द्रश्य है और वहां से हमारी एकांकी का स्टार्टिंग होता है वहां से बाहर से ही देखकर इनको लगता है कि यह कितना सम्रुद्ध कितना अच्छा नगर है शहर है यहां से कुछ अच्छी भिक्षा मिल जाए तो अच्छी बात है महंद बच्चा नाराएंदास यह नगर तो दूर से बड़ा सुन्दर दिखाए पड़ता है देख कुछ भिक्षा मिले तो भगवान तो भोग लगे और क्या महंद जी कहते हैं बच्चा नाराएंदास से अपने सिश्य से कहते हैं कि नाराएंदास कि यह नगर सहर बड़ा सुन्दर दिखाए के देवता है यदि यहां से अच्छी भिक्षा मिल जाए तो हम भगवान को भोग लगा कर खाना खा सकते हैं नाराएंदास गुरु जी महाराज कि नगर तो बहुत सुन्दर है पर भिक्षा भी सुन्दर मिले तो बड़ा आनंद है कि गुरु जी महाराज नगर तो बहुत सुन्दर है नाराएंदास कहता है नगर तो बहुत सुन्दर है गुरु जी यहां के लोग भी अच्छे हो और अच्छी भिक्षा मिल जाए तो और बड़ी बात है बच्चा गौर्दंदास तो पंस्चिम की ओर जा और नाराएंदास पूर्व की ओर जाएगा गौर्दंदास जाता है दोनों साइड दोनों सिशे को पेज दिया कि इस साइड तूजा और इस साइड तूजा जिसी को किसी को भी अच्छी क्या बिक्षा मिल जाए तो वो अच्छी बात है गोवर्द अंदास जाता है कुझडियन से क्यो बाजी क्या बाव कुझडियन कुझडियन शाग बाजी बेचने वाला शाग बाजी बेचने वाला तो अब क्या है अब गोवर्द अंदास जो शाग बाजी बेचता है शाग बाजी बेचता है उसके पास जाता है और कहता है कि यह बाजी क्या भाउदी हैं कुंजडियन बाबाजी टकेशेर टके माने पैसा सब बाजी टकेशेर वावा बड़ा आनंद है यहां सभी चीजे टकेशेर कि एक पैसे में सारी चीजे वावा बड़ी अच्छी बात है फिर वो बास में हलवाई के पास जाता है क्यों बाई मिठाई क्या बाव टकेशेर बाजी जो सबजी सागबाजी जो लेते हैं उस्क में और हलवाई में मिठाईयों में अंतर तो है ना प्राइस में डिफरेंस है तो यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं है बाजी भी टकेशेर और मिठाईया भी टकेशेर वावा बड़ा आनंद है सब टकेशेर क्यों बच्चा इस नगरी का नाम क्या है अंधेरी नगरी इसकी राजा का नाम क्या है कि चौपट राजा वावा अंधेरी नगरी चौपट राजा टकेशेर बाजी टकेशेर खाजा तो बाबुजी कुछ लेना है तो ले लो बच्चा भिक्षा मांगकर साथ पैसे लाया हूं साड़े तिन शेर मिठाई दे दो महंत जी और नाराइंदास एक और से आते हैं और दुसरी और से गोरधंदास आता उसको तो बड़ा आनंद हो गया साथ पैसे मिले थे और साथ पैसे में से साड़े तिन शेर मिठाई गोरधंदास ने ले ली और एक साइट से महंत जी और नाराइंदास जो दुसरा शिशे था वो एक तरफ से आ रहे हैं और दुसरी तरफ से गोरधंदास अपनी गठरी में तिन शेर मिठाईयां लेकर आ रहा था एक बार फिर से देख लेते एक महंत अपने दोनों शिश्यों के साथ अंदेरी नगरी में आता है शिश्यों के नाम गोरधंदास और नाराइंदास था महंत और शिश्यों को नगर बहुत सुन्दर लगा था बिक्षा अच्छी मिले की ऐसी कामना से वो उस नगर में जाते हैं उस नगर में जाक कर ही उन्हें विक्षा लेना एक नाराइंदास और महंत जी साथ में जाते है और गोषदंदास दूसरी ओर विक्षा लेने के लिए जाता है गोवर्दन दास बजार में जाता है और वहाँ पे बाजी और मिठाई का भाव कुछने पर पता चलता है कि सब भियाँ पे टके शेर ही मिलता है और इस नगरी इस नगरी का नाम अंधिरी नगरी और इसके राजा का नाम चौपट राजा बताया गया था एक बार आप यहां तक पटाफट रीड कर लो एक बार बच्चा गोवर्दंदास क्या बिक्षा लाया गट्री तो भारी मालूम पड़ती हैं गोवर्दंदास गुरुजी महाराज साथ पैसे बीक में मिले थे उसी से साड़े तिन सेर मिठाय मोल ली बच्चा नारायंदास ने मुझे मुझे कहा था कि यहां सब चीजे टकेशेर मिलते हैं तो मैंने इसकी बात पर विश्वास नहीं किया बच्चा यह कौन सी नगरी है इसका राजा कौन है जहां टकेशेर भाजी और टकेशेर खाजा मिलता है तो अब यह सोच रहे होगे यह खाजा क्या है खाजा कब से बोले जा रहे है खाजा खाजा मतलब खाजा मतलब एक मिठाए टका यह टकाने पुराने समयर में पुराने दो पेशे पुराने दो पेशो पुराने दो पेशे का सिक्का तो अब गुरुजी कहते है कि नाराइंडास ने मुझे कहा था कि यहाँ पे टकेशेर भाजी और टकेशेर खाजा मिलता है लेकिन मैंने उसकी बात पर विश्वास नहीं किया लेकिन तुम यह साड़े तीन सेर मोल देकर मिठाईया ले आये हूं तो इस नगरी का नाम क्या है और इसके राजा का नाम क्या है तब गौर्ध अंदास क्याता है इस नगरी का नाम है अंदेरी नगरी यहां का राजे का नाम है चौपट राजा तब ही मान जी कहते हैं कि तो बच्चा ऐसी नगरी में रहना उचित नहीं है जहां टके शेर बाजी और टके शेर खाजा बिखता है मैं तो इस नगरी में अब एक शण भी नहीं रहूँगा गुरु जी उसके समझाते हैं कि बच्चा ऐसी नगरे में यहाँ पर रहना उचित नहीं है कि जहाँ पर कोई न्याय नहीं है उस सहर में रहना ठीक नहीं है कभी भी हम पर आपत्य आ सकती है तो मुझे तो एक्षन भी इस लगर में अभी नहीं रहना है गुरु जी मैं तो इस लगर को छोड़ कर नहीं जाऊंगा और जगा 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 जगाए दिन भर मागो तो भी पेट नहीं भरता मैं तो यहीं रहूंगा देख मेरी बात मान नहीं तो पीछे बचता आएगा मैं तो जाता हूँ पर इतना कहे जाता हूँ कि कभी भी संकट पड़े तो याद करना यह काते हुए महन चले जाते हैं कि गोवरदcjiक को तो यहां पर अच्छा लग है कि कम अच्छा खाना मिलता है तो गोवरदाश कहता है कि मैं तो नहीं जाओंगा मैं तो यह नगर को नहीं जाओंगा हम पूरे दिन कितने गाउं और कितने फिर भी हमें इतनी भीक्षा नहीं मिलती है कि हमारे रात को भूख मिट चके यहां तो इतने पेशों में इतना सारा खाना मिल गया तो मैं तो यह छोड़ कर नहीं जाऊंगा तब भी कि मांत जी कहते है कि देख बेटा एक बात तु सही से देख ले कि एक बार देख ले कि बेटा तु पीछे पचताएगा तुझे मेरी याद आएगी मेरे बोल याद आएगी कि मैंने मना किया था कि यहां मत रहे मत रहे लेकिन तु माना नहीं वो यह करकर चले जाते हैं और करते हैं कि जब कभी तेरे परसंग कटाए तो मुझे याद कर लेना और यह करकर महनत जी वहां से चले जाते हैं यहां पे पहला दरिश्य जो था वो समापत होता है कि नारायन दास और महंत वहां से चले जाते हैं और गोवर्दन दास अंदेरी नगरी में रह जाता है अब दूसरा दुरुष्य स्टार्ट होता है राजा मंत्री और नौकर लोग यथा स्टार्ट बेठे परदे के पीछे से दुहाई है का शब्द होता है अभी स्टेज पर एक दर्बार का माहौल है राजा बैठा है मंत्री बैठे नौकर है सब लोग सही जगा पर बैठे हुए है चर्चा विचारना चल रही है और इसमें पीछे से आवाज आई दुहाई है तो राजा तुरंथी बोलता है कौन चिल लाता है उसे बुलाओ तो दोनों कर एक परियादी को लेकर आते हैं यह कौन चिल ला रहा है उसे बुला कर लाओ राजा ऐसा फर्मान करते हैं दुहाई माराज दुहाई राजा बोलो क्या हुआ फरियादी माराज कलू बनिये की दिवार गीर पड़ी सो मेरी बकरी उसके नीचे दब गई न्याय हो अब फरियादी ने अपनी फरियाद सुनाई की कलू बनिये की कलू बनिये की दिवार गीर गई और बकरी दब कर मर गई सबसे पहले फरियादी आता है और कहता है कि कलू बनिये की दिवार गीर गई और उसके नीचे मेरी बकरी दब कर मर गई तो आप न्याय कर जिए तो राजा कहता है कि कलू बनिये को बुलाए जाए अब कलू बनिया आता है कलू बनिया आता है और कहता है तब राजा कहते क्यों रे बनिये इसकी बकरी दब कर मर गई कलू बनिया कहता है महराज मेरा कुछ दोश नहीं है कारीगर ने ऐसी दिवार बनाई की गीर पड़ी तो बनिये ने कहा कि महराज मेरा कोई कसूर नहीं है मैंने तो कारीगर मंगवाए थे उस कारीगर में उस कारीगर ने ऐसी दिवार बनाई की एसी दिवार बनाई की वो गिर पड़ी तो राजा कहता है बनिये को छोड़ दो कारीगर को बुलाओ तो अब कारीगर को बुलाया जाता है अब कारीगर को कहते है कि क्यों रे कारीगर इसकी बकरी क्यों से मर गई कारीगर महराज चुने वाले ने चुना ऐसा खराब बनाई कि दिवार गिर पड़ी वो भी एस्क्यूस दिया जाता है और चूने वाले को पकड़ के लाया जाता है और राजा कहते हैं कि क्यूरे चूने वाले इसकी बकरी कैसे मर गई वो कहता है कि चूने वाले इसकी बकरी कैसे मर गई तबी चूने वाला कहता है कि महाराज पिस्ती ने चूने में पानी ज्यादा डाल दिया इसलिए चूना कमजोर हो गया देखो अब इसकी टोपी उसके सर उसकी टोपी इसके सर यह कहावत यहां पर फिट बैट रही है अब चूने वाले ने भी बिस्ती के ऊपर डाल दिया विस्ती के से कहेंगे? कि मशक में मशक में पानी भरकर पानी बरकर घर घर पहुचाने वाला पहुचाने वाला फिर इसमें ही शद्द है मशक तो मशक का है चंबड़े का बड़ा थेला चंबड़े का बड़ा थेला तो चूने वाले ने भिस्ती के बोल दिया कि भिस्ती ने चूने में ज्याजा पानी डाला इसलिए चूना कमजोर हो गया इसलिए दिवार गिर गई तो राजा ने चूने वाले को भी छोड़ दिया और भिस्ती को बुलाने को कहा अब भिस्ती आया तो भिस्ती को भी कहा क्योरे भिस्ती ये कैसे कैसे बक्री मर गई क्यों अरे बिस्ती इतना पानी क्यों डाल दिया कि दीवार गीर पड़ी और बक्री दपकर मर गई बिस्ती ने अभी कहा महाराज गुलाम का कोई कसूर नहीं है कसूर अपराद कि गुलाम का कोई अपराद नहीं है कसाई ने मशक इतनी बड़ी बना दी थी कि उसमें पानी ज्यादा आ गया कि उसमें पानी ज्यादा आ गया मशक में पानी ज्यादा आ गया था इसलिए मैंने भी ज्यादा पानी दे दिया इसलिए चुने वाली का चुना खराब हो गया है पर एक बार इतना रेड़ करके जब इसके बीच एक और कहावत आ गई अंदेरी नगरी चौपट राजा टकेशेर खाजा तो मैं यहाँ पर सिर्फ उसका मिनिंग क्या है वो लिख रही हूँ मुर्ख शासक मुर्ख शासक के मुर्ख शासक के शासन में अन्याय और अव्यवस्था अव्यवस्था होती है होती है वहां बले बुरे सम बुरे सम एक समान समझे जाते हैं तो अब तक हमने क्या पढ़ा वो हम देख लेते हैं कि गुरुशी शेक नगर में आते हैं बाहर से नगर बढ़ा सुन्दल दिख रहा है अंदर जाकर भिक्षा मांगने जाने को कह रहे हैं तो अंदर जाकर पता चला कि यहां पे सब टकेशेर मिलता है वह चाहे बाजी हो या खाजा हो दोनों ही टकेशेर मिल रहा था गुरुशी को कहा कि यहां पे अंदरी नगरी चौपट राजा टकेशेर बाजी टकेशेर खाजा तब गुरुशी ने कहा कि यहां पे रुखना ठीक नहीं है लेकिन गुवर्दंदास जी मानते हैं और वह अंदरी नगरे में ही रा जाते हैं और नारायन दास और गुरू दूसरे स्थर छले जाते हैं फिर बाद में एक फरियादी आता है उसने कल्लू बन्ये की दिवार गिनने पर बकरी मर जाने का आरोप लगाया था तब ही राजा ने कल्लू बन्ये को बुलाया और कल्लू बन्ये ने कहा कि कारीगर ने कमजोर दिवार बनाई इसमें मेरा क्या कसूर मेरा कुछ कसूर नहीं ह तो कल्लू बन्य को छोड़ दिया जाता है, कारीगर को बूलाया जाता है तो कारीगर ने कहा कि चुने वाले ने कहा कि भीस्ती ने मष्क में ज्यादा पानी दे दिया और ज्यादा पानी दे दिया इसके कारण चुना कमजोर बन गया और दिवार गिर पड़ी अब यहां तक हमने पड़ा तो यहां पर तक हमने पड़ा उसमें अब आगे के सब्सक्राइब के सब्सक्राइब करने पादे तो आगया ने का सब्सक्राइब क। के सब्सक्राइब कर दोड़ा यहां और ज exhibits अनधाते इतने ज्यादा पानी आगया था तो अब विष्टी ने भी कसाई के उपर आरूप डाल दिया है तो यहां तक हमने पड़ा तो आज हम यहां तक रखते हैं तो आज हम वर्क में आप लोग स्वाध्ये चाप्टर एटेंगे प्रश्ण नंबर के प्रश्ण नंबर प्रश्ण नंबर 3, 4, 5 फेर बुक में लिखो आश्रेस फस्ट कीजी अंधिरी नागरी चौपट राजा टकेशेर बाजी टकेशेर खाजा तो वो तो मैं नहीं आप लिखी दिया था राजा के जीते जी कौन स्वर्थ जा सकता है हमें फासी चड़ा दो चल्दी करो तो हो सबसे बड़ा मुरक था सही सब्द चुनकर वाक्या पूर्ण कीजिए तो वहाँ पर आपको ओप्शन दिये ही गए है तो उसमें से देखकर आपको लिखना है फिर सब्द समू के लिए एक सब्द वो भी आपको सब्दात में से मिली जाएंगे तो आज हम यहाँ तक रखेंगे नेक्स लेक्चर में इस चैप्र की पूर्णा होती हम करेंगे तब तक के लिए मुझे आगया देजिए गुडबाई एन हैवर नाइस टे